स्वागत करती हूँ आप सभी का इस Paramparik Rasoi में। आज इस Paramparik Rasoi में बनेगा achar. Achar का नाम सुनते ही हर किसी के मुंह में पानी आ जाता है। Achar हर किसी को बहुत पसंद होता है, लेकिन अपनी कामकाजी ज़िंदगी में हर कोई achar नहीं बना पाता है। तो ये video आपके लिए ही है। ये achar जो है वो इंस्टेंट बन के तैयार हो जाता है, बहुत यम्मी लगता है खाने में। प्लीज़ आप इस video को लास्ट तक ज़रूर देखिए, आपको बहुत पसंद आएगा। video आपको हर वेडनेसडे, हर सैटरडे मॉर्निंग एट 9 ए एम मिलती रहेगी, लेकिन तभी जब आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन प्रेस करेंगे, तभी तो हम एक साथ जुड़े रहेंगे। मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, मेरी आईडी आपको स्क्रीन पे शो हो रही है। तो रेसिपी से रिलेटेड जो भी आपकी डाउट है प्लीज़ आप मुझे डीएम करना, मैं ज़रूर रिप्लाई करूँगी। चलिए अब फटाफट बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम कट कर लेंगे मिर्ची को। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है चॉपिंग बोर्ड और मिर्ची को हम इस तरीके से बीच में चीरा लगा देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने मिर्ची को इस तरीके से बीच में चीरा लगाते हुए कट किया है। और मिर्ची तीखी वाली होना तो achar बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनती है, तो आप भी मिर्ची तीखी वाली लेना मेरी तरह। तो यहाँ पे इसी तरीके से हम सारे मिर्ची को कट कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इतने सारे मिर्ची और नींबू लिया है। आ, यहाँ पे मैं achar को थोड़ा सा ज़्यादा क्वांटिटी में बना रही हूँ। मेरे यहाँ सब बहुत ही पसंद करते हैं achar. अब मिर्ची कट करने के बाद अब मैंने यहाँ पे ले लिया है नींबू। तो यहाँ पे मैंने छोटे वाले नींबू का इस्तेमाल किया है। आप कोई भी नींबू ले सकते हैं, लेकिन जिस नींबू में ज़्यादा रस रहेगा उससे achar बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो यहाँ पे नींबू को हम फोर इक्वल पीसेस में कुछ इस तरीके से कट कर लेंगे। मैं आपको बता दूं कि मैंने पहले भी आपके साथ achar की रेसिपी शेयर कर रखी है। ये तो लहसुन वाले मैंने आपके साथ achar शेयर कर रही हूँ, लेकिन वो बिना लहसुन का है। तो अगर आप लहसुन खाना पसंद नहीं करते हैं तो वो रेसिपी आके ज़रूर देखिए। और वो भी इंस्टेंट achar है और ये भी इंस्टेंट achar है, तो जो आपको पसंद आए वो आप ज़रूर बनाइएगा। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने सारे नींबू मिर्च कट कर लिए हैं और सबको मैंने एक ही में रख दिया है। तो मिक्स achar बना रहे हैं तो सब एक ही में जाएगा। अब मैंने यहाँ पे ले लिया है अदरक और यहाँ पे अदरक के मैंने सारे छिलके निकाल दिए हैं और इसे करेंगे हम कद्दूकस। मैं आपको बता दूं कि आज की रेसिपी सिर्फ थाली के स्वाद को बढ़ाने के लिए नहीं है, बल्कि आपके शरीर के तंदुरुस्ती के लिए भी है। मैं आपको बता दूं कि अदरक के कई फ़ायदे हैं। मधुमेह की समस्याएं दूर रहती है, हार्ट आपका स्वस्थ रहता है, अर्थराइटिस, माइग्रेन ये प्रॉब्लम नहीं होगी आपको। पाचन क्रिया को मजबूत करता है। अगर आपको बहुत जल्दी जल्दी ठंड लग जाती है तो अदरक का सेवन कीजिए आप। खून को साफ रखता है और साथ ही ब्लड शुगर को कम करता है और इंसुलिन की मात्रा बढ़ाता है। तो जब इतने फ़ायदेमंद चीज़ आपको चटकदार तरीके से मिले तो और क्या चाहिए। कद्दूकस किए हुए अदरक को रखेंगे अब हम इस नींबू मिर्च में। तो सारे achar हमें एक ही जगह रखना है। तो यहाँ पे मैंने इसे डाल दिया है और इसे डालने के बाद अब बारी है गाजर की। सबसे पहले हम यहाँ पे टॉप एंड बॉटम्स गाजर के कट कर लेंगे। तो सबसे पहले आप क्या करना है कि गाजर को अच्छी तरीके से धो लेना, फिर आप उसे पोंछ लेना साफ़ कपड़े से। और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं हल्का हल्का यहाँ पे गाजर छील रही हूँ, ज़्यादा नहीं, बस हल्का हल्का यहाँ पे बस ऊपर की स्किन इसकी इस तरह से हट जाए काफ़ी है। तो इस गाजर को हम तीन इक्वल पीसेस में कट कर देंगे। तो ये बड़े लंबे गाजर हैं, तो यहाँ पे मैंने इसे तीन इक्वल पीसेस में कट कर दिया है। कट करने के बाद इसे लंबे लंबे कुछ इस तरीके से हम कट कर लेंगे। मैं आपको शुरुआत में बताना भूल गई, जितनी भी चीज़ें आप ले रहे हैं अचार बनाने के लिए सबको आपको अच्छी तरीके से वॉश कर लेना है। पंखे में या धूप में अच्छी तरीके से उसे सुखा लेना है या फिर साफ़ कपड़े से उसे पोंछ लेना है। उसके बाद ही आप इसे अचार बनाने के लिए लाना, वरना थोड़ा सा भी पानी रहा तो अचार आपका ख़राब हो सकता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने सारे गाजर इस तरीके से कट कर लिए हैं। तो यहाँ पे अब कटे हुए गाजर को हम डाल देंगे इस नींबू मिर्च और अदरक वाले में। तो यहाँ पे मैंने सारे गाजर को डाल दिया है और अब हम यहाँ पे लेंगे लहसुन को। तो लहसुन के सारे छिलके यहाँ पे मैंने निकाल लिए हैं और इसके फ़ायदे क्या गिन पाऊँ आपको। पाचन क्रिया को मजबूत करता है, शरीर को डिटॉक्सीफाई करता है, डायबिटीज़ को रोकता है, सर्दी खांसी नहीं होती है, कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करता है। तो अब इस लहसुन को रखेंगे हम ग्राइंडर जार में। तो इसका फाइन पेस्ट तैयार नहीं करना है हमको, बस हल्का सा यहाँ पे हम दरदरा इसे पीस लेंगे। बस एक बार आप चलाना और काफ़ी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे इसे तैयार कर लिया है, काफ़ी दरदरा मैंने इसे पीसा है और इसे रख देंगे हम इसी अचार वाले में। तो एक बार इन सबको अच्छी तरीके से मैं मिक्स कर दूंगी और सारी गुणकारी ही चीज़ें हैं, तो आप इसे प्लीज़ ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो अब हम यहाँ पे डालेंगे नमक। नमक मैं स्वाद अनुसार डालूंगी। यहाँ पे मेरे अचार की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा है, तो यहाँ पे मैंने अपने क्वांटिटी के हिसाब से लिया है, आप अपने क्वांटिटी के हिसाब से नमक लेना। और यहाँ पे नमक डालने के बाद इसे मैंने मिक्स कर दिया है और इसे रखेंगे हम पूरे एक दिन रेस्ट पे। उसके बाद हम इसमें मसाले डालेंगे और यहाँ पे मैंने थाली से इसे कवर करना है। पूरे एक दिन हो चुके हैं और अब चलिए चेक करते हैं। वाह, यहाँ पे बहुत अच्छी स्मेल आ रही है और आप यहाँ पे देख सकते हैं नमक डालने की वजह से यहाँ पे कितना सारा पानी छूटा है। तो अब बारी है यहाँ पे मसाले डालने की। तो यहाँ पे मसाले में हम डालेंगे सबसे पहले साबुत धनिया। तो यहाँ पे कढ़ाई को अभी मैंने गैस पे नहीं चढ़ाया है, सारे मसाले डाल लेते हैं फिर इसे गैस पे चढ़ाएंगे हम। उसके बाद मैं यहाँ पे डालूंगी पचफोरन, जीरा। ये सारे मसाले हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्दी हैं। उसके बाद हम यहाँ पे डाल देंगे पीली सरसों और ये सौंफ है, सौंफ को हम रोस्ट नहीं करेंगे, ऊपर से डालेंगे। और इसमें ये लास्ट जाएगा, यह है लाल मिर्च। यहाँ पे मैंने सूखी लाल मिर्च ले ली है और इस कढ़ाई को अब मैं गैस पे डाल दूंगी। मसालों को हमें तब तक भूनना है जब तक कि मसालों से अच्छी खुशबू ना आने लगे या फिर सरसों चटकने ना लगे, तब तक हमें इन मसालों को भूनना है।
तो ये मसाले अब रोस्ट हो चुके हैं तो एक बार ये ठंडा हो जाए, उसके बाद हम इसे ग्राइंडर में डाल के पीस लेंगे। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ठंडा हो चुके हैं, मैंने इसे ग्राइंडर जार में डाल दिया है और इसका हम फाइन पाउडर बना लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने मसाले तैयार कर लिए हैं और इन मसालों की बहुत अच्छी खुशबू होती है। तो चलिए अब इस मसाले को हम डालेंगे अपने नींबू मिर्च में। तो यहाँ पे मैंने इसे डाल देना है और डालने के बाद अब हम यहाँ पे डालेंगे सौंफ। तो यहाँ पे मैंने कहा था कि सौंफ हम ऊपर से डालेंगे, बाद में डालेंगे, तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है। अब यहाँ पे जाएगा चिली फ्लेक्स। achar तीखा चटपटा होता है तो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। उसके बाद मैं यहाँ पे डाल दे रही हूँ लाल मिर्च का पाउडर। सिंपल achar है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में ये achar. अब मैं यहाँ पे डाल दूँगी सरसों का तेल। तो यहाँ पे मैंने बड़े वाले कटोरी से दो कटोरी तेल डालना है और आपके achar में जितनी अच्छी तरीके से तेल रहेगा आपका achar उतना ही लंबा टिकेगा। अब मैं इसे मिक्स कर दे रही हूँ। तो ये लीजिए, फाइनली आपकी achar बनके तैयार है। बहुत ही ज़्यादा माउथ वाटरिंग, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो आप इस achar को एक से दो दिन धूप दिखा देना, उसके बाद आप इसे डब्बे में भर लेना। तो ये लीजिए, फाइनली आपकी माउथ वाटरिंग achar बनके तैयार है। कैसी लगी आज की आपको ये रेसिपी, प्लीज़ मुझे ज़रूर कमेंट में लिख के बताना। और अभी तक आपने Paramparik Rasoi को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। पसंद आया हो तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट रेसिपी के साथ नेक्स्ट video में। बाय बाय, टेक केयर। और इस Paramparik Rasoi को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।